तो अब बीजेपी की ओर से जम्मू कश्मीर में तीसरे चरण के मतदान के लिए जो है चुनावी तैयारियाँ चल रही है। आज प्रचार होने वाला है। इस बीच हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार सोहेल काजमी जुड़ गए हैं। सर बहुत बहुत स्वागत आपका Network10 पर।
Thank you thank you ma'am.
Sir आज जिस तरीके से जम्मू कश्मीर में हमने देखा दो चरण का मतदान संपन्न हो गया और बढ़ चढ़कर लोग जो है मतदान करते नजर आए, जश्न की तरह मनाया गया। ऐसे कई जगह तस्वीरें ऐसी भी सामने आई जहां लोग नाचते गाते हुए नजर आए कि एक पर्व की तरह से मनाया जा रहा है। और अब इसी के साथ तीसरे चरण के मतदान के लिए सियासी पारा चढ़ गया है। किस तरीके से सीएम योगी आदित्यनाथ का वहां पर पहुंचना, वहां का रुख बदलता हुआ नजर आएगा, किस तरीके से देख रहे हैं आप इसे?
देखिए मैम, फेज वन 61% रहा पोलिंग परसेंटेज, और कल जो शाम को ट्रेंड आया था, चीफ इलेक्शन ऑफिसर जो है मिस्टर पोले, उन्होंने बताया 55% कल की पोलिंग का परसेंटेज था।
हम्म।
और उसके बीच में आप थर्ड फेज, जैसे आपने कहा कि लास्ट फेज रह गया है, और उसके बाद 8 अक्टूबर को यहाँ जो भी सरकार जो का ढांचा बनेगा आपके सामने आ जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ जो important chief election commission of India के कल जो उनकी स्टेटमेंट आई है कि हिस्ट्री इन मेकिंग, एक वर्ड मैं यूज करता हूं, as far as elections of Jammu and Kashmir is concerned, वो एक रिमार्केबल स्टेटमेंट थी और उसमें कोई शक नहीं है कि जम्मू कश्मीर ने लोगों ने, जम्मू कश्मीर की आवाम ने एक पॉलिटिकल नैरेटिव को बदल दिया इतनी ह्यूज पार्टिसिपेशन करके।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक महीने से जो जम्मू कश्मीर में इलेक्शन का फीवर चल रहा है, इलेक्शन का जो महाउत्सव, फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी जिसको हम बोलते हैं, जो मनाया जा रहा है, जो चल रहा है और अभी भी उस कायम है जब तक सरकार बनेगी, वो मैं समझता हूँ उसका सबसे बड़ा जो भागीदार है, सबसे बड़ा श्रेय जो है जम्मू कश्मीर के लोगों को जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कल आपने देखा कि जो परसेंटेज आई है वो मेजोरिटी बॉर्डर्स एरिया से सटे हुए बॉर्डर्स एरिया के लोग हैं जिन्होंने हाई वोल्टेज परसेंटेज दी है, जो सबसे परेशान रहे हैं पिछले 3 डिकेड से पाकिस्तान की गोलीबारी से, इन्फिल्ट्रेशन से, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म थे, उन लोगों ने सबसे बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है और वो करारा जवाब है पाकिस्तान को और उन लोग मुल्कों को जो जम्मू कश्मीर को खुर्द पुर्द करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
और मैं समझता हूं 10 साल के एफर्ट्स मोदी जी के जम्मू कश्मीर को रिहेबिलिटेट करने के, मरकज की सरकार के, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के, वो सारे चीजें जो है वो कल साजगार साबित हुई है लोगों की पार्टिसिपेशन से।
हम्म। हम्म।
और आज जैसे आपने कहा कि आदित्य जी नाथ जी यूपी के चीफ मिनिस्टर और होम मिनिस्टर जो है वो रैलीज कर रहे हैं, नेचुरली जो जिन्होंने इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है जम्मू कश्मीर को एक कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर में लाने के लिए, उनका हक बनता है और उनको अपने जो कैंडिडेट्स हैं उनका मनोबल बढ़ाने के लिए, लोगों के पास आने वाले पाइपलाइन में जो प्रोजेक्ट्स हैं भारतीय जनता पार्टी को उनको दिखाने के लिए, लोगों को अवेयर करने के लिए, जब कोई भी नेशनल लीडर किसी भी पार्टी का उनके इलाके में आता है तो लोग अपने आप को एलीट फील करते हैं, हाई स्पिरिट्स में रखते हैं और उसका फर्क जो है उनके कैंडिडेट को जरूर पड़ता है।
हम्म। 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 हम्म।
और मैं मानता हूं कि जो अच्छी चीजें हुई हैं उनको पॉपुलराइज करने में ऐसे नेताओं का बहुत बड़ा रोल रहता है और कहीं ना कहीं जो है हार या जीत तो बाद की बात है, लेकिन पोलिंग परसेंटेज में उस कैंडिडेट को जरूर फर्क पड़ता है।
हम्म। हम्म।
और फाइनली जो ball bat and the ground is with the people of Jammu and Kashmir, let them decide. But जो ओवरऑल छवि जम्मू कश्मीर की बदली है वो पिछले दस साल की मोदी जी की, अमित शाह साहब की और उनकी सरकार की बहुत कड़ी मेहनतें हैं जो लोगों लोगों की एस्पायरेशंस पे खरी उतरी है और लोगों का जज्बात, लोगों की जो हौसले हैं वो बुलंद हुए।
हम्म। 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 और सर जो पिलर्स रहे हैं बदलाव के जम्मू कश्मीर में 370 हटना और उसके बाद जिस तरीके से आतंकवाद को खत्म किया गया है, लेकिन इसी को एजेंडा जो विपक्ष की ओर से बनाया जा रहा है, कांग्रेस और एनसी की ओर से अपने बाकायदा मैनिफेस्टो में लागू किया गया है कि हम 370 को वापस बहाल करेंगे, तो इसको आप किस तरीके से समझ रहे हैं? जम्मू कश्मीर की आवाम जो है, आप उनसे ये कहते हैं कि हम वापस 370 लेकर आएंगे, तो इस पर कितना एतबार वहां की जनता करती है?
देखिए मैम, आप भी जानती हैं, हम भी जानते हैं कि हर बच्चे से बुजुर्ग जो है आज अपने मोबाइल से कनेक्टेड है पूरी दुनिया के साथ। क्या अच्छा होना है उनके साथ, क्या बुरा हो चुका है, वो सब जानते हैं।
हम्म।
एक चीज जो पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने मैनिफेस्टो निकाले हैं उसमें आधा झूठ होता है, आधा सच होता है और कुछ नून मिर्च लगाया होता है जिसमें आर्टिकल 370 और 35 है।
हम्म। हम्म।
जब हम मानते हैं हिंदुस्तानी होने के नाते, जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को डिसीजन दे देती है, जैसे ट्रिपल तलाक का डिसीजन आया और बाईस कंट्रीज में उसका चलन नहीं था और हिंदुस्तान में उसका चलन चल रहा था, तो पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों ने सलाम किया ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के उस वर्डिक्ट को और माना उसको।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसी तरह आर्टिकल 370 तो as a citizen of Jammu and Kashmir मैं ये मानता हूं कि वो एग्जिस्ट नहीं करता था जम्मू कश्मीर में। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने उसको सेफ गार्ड करने के लिए कोई काम नहीं किया और एक एक स्पीड ब्रेकर था।
लेकिन सर आपको नहीं लगता है कि इसे भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है कि राज्य का दर्जा दर्जा आपसे छीन लिया गया? ये राहुल गांधी हर बार जब मंच पर आते तो यही बात कहते नजर आते हैं, हम आपको वापस दिलाएंगे। हालांकि बीजेपी की ओर से ये नहीं कहा गया कि हम राज्य का दर्जा नहीं देंगे, उनकी ओर से कहा गया जब हालात ठीक होंगे तो वापस चीजों को लाया जाएगा। लेकिन इस बीच किस बात की जल्दबाजी है ये?
देखिए मैम, कोई भी आदमी, आप, मैं, कोई भी इंसान, कोई भी सोसाइटी नहीं चाहती है कि वो डिमोट हो।
हम्म।
हर इंसान, हर सोसाइटी चाहती है कि वो प्रमोट हो।
हम्म।
और हमारी स्टेट जो थी बड़ी प्रिंसली स्टेट है, उसकी अपनी हिस्टोरिकल पर्सपेक्ट है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, तो वो अनफॉर्चुनेट है कि हम यूनियन टेरिटरी में चले गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन बीजेपी को मैं जहां तक मैं, मेरे साथ जो उनके सीनियर लोग बात करते हैं, तो मैंने उनसे कहा था जब आपने स्टेटहुड देनी देनी है तो आप इलेक्शन से पहले देते तो आपके कैडर को, आपके कैंडिडेट्स को उसका फर्क पड़ता।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने कश्मीर में कहा कि हम आने वाले दिनों में एक अच्छा साजगार माहौल देख के आपको स्टेटहुड वापस देंगे। और फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट में होम मिनिस्टर ने भी कहा है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है अभी उनका थर्ड टर्म चल रहा है, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सरकार, बीजेपी लेड सरकार जो है मोदी साहब की और अमित शाह साहब की, वो जरूर जम्मू कश्मीर के लोगों को रिहेबिलिटेट करेंगे, उनका इज्जत मान स्टेटहुड दे के वापस जरूर करेंगे। और राहुल गांधी साहब की जब सरकार आएगी तब देखेंगे क्या होगा और तब के क्या प्रोजेक्ट्स होंगे। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि भाजपा जो इतना अच्छा साजगार माहौल जम्मू कश्मीर में बना गई, लोगों की दुआएं ले रही है, खासकर होम मिनिस्टर साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब, मुझे लगता है एक स्टेटहुड भी वो जरूर रिस्टोर करेंगे।
हम्म।
लेकिन सर बात फिर घूम फिर कर वहीं वहीं आ जाती है कि जनता में आखिर ऐसा भ्रम फैलाने की कोशिश क्यों की जा रही है? क्योंकि 370 को लेकर जब अगर जब 370 को हटाया गया तो ऐसा कोई विरोध देखने को नहीं मिला। हालाँकि जो विपक्ष था उसकी उसकी ओर से विरोध देखने को मिला कि 370 आपने हटा दिया, लेकिन वहाँ के आवाम को अगर देखें तो वहाँ की आवाम में इस तरीके का विरोध नहीं देखने को मिला। ऐसा लगता है कि भूल चुकी है 370, जो अभी माहौल है उसमें ही खुश है। लेकिन अगर आप मैनिफेस्टो में ये बात कह रहे हैं कि 370 हम वापस लागू कर देंगे, तो आपका मतलब ये है कि कुछ लोग, कुछ एक तबका है जो चाहता है कि वापस आ जाए ये।
कोई तबका नहीं चाहता कि वापस आ जाए सिवाय दस पॉलिटिशियनों के। अब लोगों के पास जाना है, मुद्दे रहे नहीं हैं, तो किस पे लोगों से बात करें?
हम्म।
तो ये कहना कि हम आर्टिकल 370 वापस ले आएंगे, और उनके वालिद साहब जो सबसे टॉवरिंग पर्सनालिटी है पूरे इंडिया की पॉलिटिक्स की, जिनको फारूक अब्दुल्ला कहते हैं, बोलते हैं कि सौ साल लगे, दो सौ साल लगे, हम कोशिश करते रहेंगे जब तक वो वापस नहीं आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दैट इंडिकेट्स कि जो चीज चली गई, जो चीज जम्मू कश्मीर के लोगों के हितों के लिए नहीं है, उसको डिस्कस करना जो है वो फजूल है।
हम्म।
और ये सब चीजें जो है, देखिए हम अंडर डेवलप्ड नेशन है, हमको डेवलप्ड होना है अभी, आ, हमारी प्रोग्रेस बढ़ रही है, पूरी दुनिया एक्नॉलेज कर रही है।
हम्म। हम्म।
कल, कल 20 कंट्रीज के डिप्लोमेट्स मैम kashmir की सरजमी पे इलेक्शन को मॉनिटर कर रहे थे और सब ने शाम को अपनी रिपोर्ट दी है कि सबसे ट्रांसपेरेंट, सबसे अच्छा फुल प्रूफ सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए, लोगों के उत्साह को देखते हुए जो इलेक्शन हुई है उससे अच्छी इलेक्शन जो है उनके मुल्कों में भी नहीं होती है।
हम्म। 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 हम्म।
और वो जब वापस जाएंगे और जो अपनी रिपोर्ट्स देंगे 20 के 20 मुल्कों में, तो पूरी दुनिया में एक मैसेज चला गया कि जम्मू कश्मीर जो है अपनी अमन की डगर पे, अपनी जमहूरियत की डगर पे, अपनी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को मजबूत करने की डगर पे कायम दायम है और उसमें मरकज का पूरा साथ लोगों के साथ है।
हम्म। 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 और इसी के साथ एक और मुद्दा रहा पाकिस्तान से वार्ता बढ़ाने का। नेशनल कॉन्फ्रेंस का मैनिफेस्टो काफी ज्यादा चर्चाओं में रहा, उसमें एक पॉइंट ये भी था कि हम पाकिस्तान से बातचीत बढ़ाएंगे। सर आपको नहीं लगता है कि विकास, रोजगार के अलावा कहीं और डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही थी अपने मैनिफेस्टो के जरिए, रादर देन जनता को ये विश्वास दिलाया जाए? क्योंकि पीडीपी की ओर से भी अपना मैनिफेस्टो जारी किया गया जिसमें फ्रीबीज बांटने का प्रयास किया गया, आ, मतलब स्ट्रेट वो जनता को लुभाने का प्रयास कर रही है, लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो मैनिफेस्टो था पाकिस्तान को लेकर, उस पर आपका क्या रुख?
देखिए मैम, कोई भी रीजनल पार्टी किसी भी स्टेट में अपने दूसरे मुल्क से बात नहीं करती है।
हम्म।
ये प्रोरोगेटिव जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो सरकार होती है वो हमेशा बातचीत करती है।
हम्म। हम्म।
आज पूरी दुनिया में हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है वो बहुत रिमार्केबली आगे चल रही है और पाकिस्तान से बातचीत कब करनी है कब नहीं करनी है वो हमारी टू टायर डिप्लोमेसी में बातचीत होती रहती है।
हम्म। हम्म।
उसको हम कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स बोलते हैं। और उसके लिए फारूक अब्दुल्ला को, आजाद साहब को या मुफ्ती साहब को परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बॉर्डर्स को किस तरह से मजबूती से देखना है ये प्रोरोगेटिव भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है और बीजेपी लेड सरकार का है, मरकज का प्रोरोगेटिव है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कल अगर उमर अब्दुल्ला या महबूबा जी यहाँ चीफ मिनिस्टर बन भी जाती है तो वो खुद बातचीत नहीं कर सकती है पाकिस्तान से, ये हक उनको कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता है, ना उनके पास कोई ऐसी पावर है।
हम्म। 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 हम्म।
ये प्रोरोगेशन जो है उस पर भी इंटरफेयर करना मैं समझता हूँ वो सिर्फ वोटरों को रिझाने की बात है, पाकिस्तान से बात करनी है, पाकिस्तान से ये कर देंगे।
हम्म। हम्म।
ये सब चीजें मरकज के हाथ में होती हैं और मरकज हमारा हर मुल्क के साथ बातचीत करता रहता है जब जरूरत होती है, और खासकर एनिमी मुल्क के साथ तो ज्यादा करता है जिसको हम पाकिस्तान बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब जब भी कुछ ऐसी चीजें होती हैं उनकी उनकी तरफ से बातचीत होती है, हमारी तरफ से बातचीत होती है, और वो पब्लिक पब्लिक करने की जरूरत नहीं होती।
हम्म। लेकिन सर बस यही है कि समझ नहीं आता है कि कौन से तबके को लुभाने के लिए इस तरीके की बातें की जाती हैं। आप विकास पर बात कीजिए, आप करते हैं विकास पर बात, लेकिन उसके साथ ही तड़का लगाने की जरूरत मुझे नहीं लगता है कि है तमाम पार्टियों को। लेकिन सर फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और खास चर्चा के लिए।
Thank you very much ma'am.